Hello everyone, Suman's food factory में एक बार फिर से हम आपका स्वागत करते हैं। आज हम आपके साथ शेयर करेंगे Mango Jam की रेसिपी। सिर्फ दो इंग्रेडिएंट के साथ बनने वाला ये जैम मार्केट के जैम को टेस्ट में और टेक्सचर में पूरी टक्कर देगा। ये देखिए, मैं इसे अप्लाई करके दिखा रही हूँ। इसका टेक्सचर देखिए, बिल्कुल मार्केट जैसा है ना। अगर आप किसी को बताएंगे नहीं कि आपने घर पे बनाया है तो कोई मार्केट और घर के जैम में डिफरेंस बता ही नहीं पाएगा। और आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग इसमें कोई भी कलर ऐड कर सकते हैं। इस जैम को आप ब्रेड के साथ, पराठे के साथ कैसे भी अपने बच्चों को खिला सकते हैं, उन्हें ये बहुत ही पसंद आएगा।
तो अब देर किस बात की, चलिए इस जैम को बनाने की रेसिपी शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने सबसे पहले लिए हैं कुछ कच्चे आम। ये करीब साढ़े छः सौ ग्राम के आसपास आम हैं।
आम का इस तरह से छिलका उतार कर हम ले लेंगे।
सारी गुठलियों को भी हम इसमें से निकाल देंगे और आम को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर रख लेंगे।
ये देखिए, मैंने सारा पल्प अलग करके रख लिया है, छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इस पल्प को अगर हम वज़न में नापेंगे तो ये 500 ग्राम पल्प है। तो जितना हमारा पल्प है उतना ही हम मीठा इसमें डालेंगे। ये हमने 500 ग्राम बूरा ले लिया है। आप चीनी या मिश्री कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। साथ में 500 ग्राम आम है। अब हमने एक कढ़ाई को गैस पे रखा। आप कढ़ाई की जगह पैन या डिब्बा कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम सारा पल्प ऐड कर देंगे और अब हम इसे बॉईल करेंगे थोड़ी देर के लिए, जिसके लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। इसमें हमने 2 कप पानी डाला है। ये देखिए, घर में जो चाय का कप नॉर्मली यूज़ होता है उसी कप से नाप नाप के 2 कप पानी हमने इसमें ऐड कर दिया। इस पर ढक्कन लगाकर इसे हम 15 मिनट के लिए, 10 से 15 मिनट के लिए उबलने के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं, एक बार हम चेक कर लेते हैं। चेक करने के लिए हम एक या दो पीस उठाकर कड़छी में डालकर उसे चम्मच से प्रेस करके देखेंगे। ये देखिए, चम्मच से हल्का सा दबाने पे ही वो बिल्कुल अच्छी तरह मैश हो रहा है। आम अच्छे से पक चुके हैं।
तो बस अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे किसी भी मैशर से, कलछी से इसे अच्छे से मैश करके पेस्ट बना लेंगे। आप चाहें तो इसे थोड़ा ठंडा होने के बाद मिक्सी में भी ब्लेंड कर सकते हैं, लेकिन सभी के पास मिक्सी अवेलेबल नहीं होती,
इसलिए आज हम बिना मिक्सी के ही इस जैम को बनाकर तैयार करेंगे। ये देखिए, काफ़ी अच्छे से आम सारे मैश हो चुके हैं। अब हम इसे किसी बड़े बर्तन में एक छलनी की सहायता से छान कर ले लेंगे। छलनी के ऊपर मैंने थोड़ा सा पेस्ट डाला और इसे हम कलछी से ऐसे घुमाते हुए पेस्ट को अच्छे से छान लेंगे। जो मोटे-मोटे चंक्स हैं वो ऊपर रह जाएंगे और पेस्ट हमारा नीचे आ जाएगा। इसी तरीके से हम सारी पेस्ट को छान कर एक बाउल में इकट्ठा कर लेंगे।
अगर आपने पल्प को ब्लेंडर में ब्लेंड किया है तो भी आप उसे एक बार ज़रूर छान लें, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि मोटे-मोटे चंक्स बीच में रह ही जाते हैं।
ये जो रेशे ऊपर बच गए हैं इन्हें हम डिस्कार्ड कर देंगे। और अब हम इस सारे पल्प को जिस कढ़ाई में हमने इसे पहले बॉईल किया था उसी में ही वापस डाल देंगे।
सारा पल्प ऐड कर दिया हमने। अब हम इसमें मीठा ऐड करेंगे। यहाँ मैंने 500 ग्राम मैंगो पल्प यूज़ किया था, उसके लिए मैं 500 ग्राम ही बूरा डाल रही हूँ, क्योंकि मैंने जो आम लिए थे वो बिल्कुल कच्चे थे और खट्टे भी थे, उसमें बिल्कुल भी मिठास नहीं थी, इसलिए मैंने जितने आम का पल्प लिया है उतना ही बूरा मीठा ऐड किया है। आप बूरे की जगह चीनी भी यूज़ कर सकते हैं और आपने जो आम लिए हैं उसकी मिठास पे डिपेंड करेगा कि आपको मीठा कितना डालना है। अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आप इसे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने एक पिंच ऑरेंज रेड कलर यहाँ पे ऐड किया है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपके पास है, आप चाहते हैं तो आप यूज़ करें, नहीं चाहते तो आप बिल्कुल भी यूज़ ना करें, लेकिन इससे हमारे जैम का कलर बिल्कुल मार्केट जैसा आएगा। इन सबको अच्छी तरह मिला दिया है हमने। अब हम इसे अच्छी तरह गाढ़ा होने तक के लिए बीच-बीच में हिलाते हुए पका लेंगे। फ्लेम को यहाँ पे हम मीडियम रखेंगे। और ये देखिए करीब 15 मिनट हो चुके हैं। 15 मिनट के बाद ये जैम काफ़ी गाढ़ा हो गया है। ठंडा होने के बाद ये और भी गाढ़ा हो जाएगा। अभी हम इसका एक टेस्ट करके चेक कर लेते हैं कि जैम हमारा तैयार हुआ है या नहीं। टेस्ट करने के लिए हम थोड़ा सा जैम एक प्लेट पे डाल लेंगे। ये देखिए जैसे मैंने डाला है। अब ये जैम जैसे शहद बहता है वैसे बहेगा नहीं। ये देखिए पूरा पीस एक साथ फ्लो कर रहा है नीचे, इसका मतलब जैम अच्छे से सेट हो चुका है। फ्लेम को बंद कर देंगे, जैम को ठंडा होने के लिए रख देंगे। जैम हमारा बनके तैयार है। कलर देखिए आप कितना सुंदर कलर आया है। जैम ठंडा हो चुका है। अब हम इसे किसी भी साफ़ कंटेनर में भर के रख लेंगे। मैंने यहाँ पे कांच का कंटेनर लिया है। अगर आप इसे फ्रिज में स्टोर करना चाहते हैं तो आप प्लास्टिक का कंटेनर भी ले सकते हैं, लेकिन वो बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, उसमें बिल्कुल भी पानी या मॉइस्चर नहीं होना चाहिए।
इस जैम में हमने कोई प्रिजर्वेटिव ऐड नहीं किया है। बिना प्रिजर्वेटिव के भी ये जैम बाहर रख के एक महीने तक खाया जा सकता है, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा। और अगर इसे फ्रिज में स्टोर किया जाए तो छः सात महीने तक भी इस जैम को आराम से खाया जा सकता है।
जैम में और भी अच्छा फ्लेवर लाने के लिए हम इसमें दालचीनी भी डाल सकते हैं। ये देखिए मैंने डेढ़ से दो इंच दालचीनी के टुकड़े को जैम में डाल दिया था। ये अलग जैम बना के मैंने तैयार किया था और इसमें मैंने लेमन येलो कलर यूज़ किया है। इसका कलर भी बहुत सुंदर आया और इसमें दालचीनी का फ्लेवर जो था वो बहुत ही अच्छा था। बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा ये फ्लेवर।
आप जैसे भी इस जैम को बनाएं ये बहुत ही टेस्टी बनता है। एक बार बना के ट्राई ज़रूर कीजिएगा। ये देखिए जैम को हमने फ्रिज में रख के ठंडा कर लिया है। अब इसका टेक्सचर देखिए आप, ये गाढ़ा भी हो गया है और बिल्कुल मार्केट जैसा दानेदार टेक्सचर इसका आया है, देखिए। और ये टेस्ट में भी बहुत अच्छा है, बहुत पसंद आएगा सबको। आप इसे एक बार बना के अपने कमेंट्स हमारे साथ कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिए। जैम बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन कुछ बातों का आप ध्यान रखें। जैम बनाते वक्त, आम को बॉईल करते वक्त या उसे पकाते वक्त आपको एल्यूमिनियम या हैंडोलियम का बर्तन यूज़ नहीं करना है। इसे सिर्फ स्टील के ही बर्तन में बॉईल करें, स्टील के ही बर्तन में पकाएं। अगर आपके पास कुकर नहीं है तो आप इसे कढ़ाई में भी 15 से 20 मिनट तक या फिर आम के नरम हो जाने तक उसे अच्छी तरह बॉईल कर लें। और जैम को स्टोर करने के लिए बिल्कुल साफ़ और सूखा हुआ बर्तन ही यूज़ करें।
और कच्चे आम में कितनी मिठास है, इसके हिसाब से ही मीठा ऐड करें। जैम बिल्कुल परफेक्ट बन के तैयार होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और कमेंट सेक्शन में हमें अपने रिव्यूज़ ज़रूर दें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जल्दी मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप हमारे चैनल पर दी गई और रेसिपीज़ पे क्लिक करें।